गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त raman chahar। आज आज हम आपका साथ पढ़ेंगे ELECTRIC FIELD में चार्ज। चार्ज क्या होता है? जब किसी वस्तु, जब हम दो वस्तु लेते हैं, सपोज that हमने दो वस्तु ली और इनको आपस में हमने रगड़ा यानी घर्षण करवाया, तो घर्षण के कारण एक वस्तु पर तो इलेक्ट्रॉन, इस वस्तु से इस वस्तु में सपोज that electron चला जाता है, तो ये तो हो गया नेगेटिव चार्ज और ये हो गया पॉजिटिव चार्ज। यानी चार्ज कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज। नेगेटिव चार्ज में क्या होता है? नेगेटिव चार्ज में नेगेटिव चार्ज में इलेक् यानी इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो जाती है। नेगेटिव चार्ज में क्या होता है? इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो जाती है, जिसके कारण इसके इस वस्तु पर मास, इस वस्तु का मास बढ़ जाता है। और पॉजिटिव चार्ज वह होता है जिसमें इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाती है और कमी होने के कारण इसके मास में भी कमी आ जाती है, यानी इसका द्रव्यमान कम हो जाता है पॉजिटिव चार्ज का, और नेगेटिव चार्ज का मास अधिक हो जाता है। ये हो गया चार्ज। यानी चार्ज कितने प्रकार के होते हैं? Positive and negative. ये ये पढ़ेंगे हम आवेशन की विधियां, यानी किस प्रकार से हम वस्तुओं में चार्ज उत्पन्न कर सकते हैं। आवेशन की विधियां यानी किस प्रकार हम दो वस्तुओं को लेते हैं और उनमें चार्ज उत्पन्न करते हैं। इन यह तीन विधियां आवेशन की कितनी विधियां हैं? तीन विधियां हैं। पहली है charging by friction. Charging by friction यानी घर्षण के द्वारा आवेशन। जब हम किसी वस्तु, दो वस्तु लेते हैं, जब किन्हीं दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जाता है, यानी हमने ये कोई दो वस्तु ले ली और इनको आपस में रगड़ा, जब किन्हीं दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा होता है, रगड़ा जाता है ना, तो उनके मध्य इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता है। स्थानांतरण होने के कारण ये वस्तुएं आवेशित हो जाती हैं, यानी इस वस्तु से इस वस्तु पर आवेश चला जाता है और आवेशित इन दोनों वस्तुओं पर, यानी इन दोनों वस्तुओं पर बराबर तथा विपरीत प्रकृति के आवेश उत्पन्न हो जाते हैं। सपोज that एक पर प्लस पॉजिटिव चार्ज, एक पर नेगेटिव चार्ज। तो इस प्रकार उत्पन्न आवेश को, इस प्रकार जो चार्ज उत्पन्न हो जाता है उसे कहते हैं घर्षण द्वारा आवेशन। यानी जब किसी दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जाता है तो उनके मध्य इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण हो जाता है और इन पर बराबर तथा विपरीत प्रकृति के आवेश उत्पन्न हो जाते हैं, इसे कहते हैं चार्जिंग बाय फ्रिक्शन। जैसे सपोज that हमने दो वस्तुएं को ले ली, एक तो कांच की छड़ ले ली, यानी एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो पॉजिटिव क्या होगी? कांच की छड़, और नेगेटिव रेशम का कपड़ा। यानी हमने कोई दो वस्तु ले ली, एक तो कांच की छड़ ले ली, एक रेशम के कपड़े ले ली। यानी कांच की छड़ को रेशम के कपड़े पर रगड़ने पर कांच के टुकड़े है ना, यानी छोटे छोटे पार्टिकल रेशम के कपड़े पर जाकर चिपक जाते हैं, जिससे इसमें इलेक्ट्रॉनों की अधिकता हो जाती है रेशम के कपड़े पर। इस कारण रेशम का कपड़ा का मास अधिक हो जाता है। सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं, फर्स्ट एग्जाम्पल ये हो गया। सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं सूखे बाल और कंघा। यानी जब हम कंघा करते हैं तो सूखे बाल धनावेशित हो जाते हैं और कंघा ऋणावेशित हो जाते हैं और छोटे छोटे इलेक्ट्रॉन कंघे पर चिपक कर चले जाते हैं, जिसके कारण कंघा ऋणावेशित होता है। ये सेकंड थर्ड एग्जाम्पल लेते हैं। थर्ड एग्जाम्पल के लिए बिल्ली की खाल, ये बिल्ली की खाल को एबेनोइट एबोनोइट बिल्ली की खाल को एबोनाइट की छड़ से रगड़ने पर बिल्ली की खाल के कुछ पार्टिकल एबोनाइट की छड़ पर आ जाते हैं, जिससे एबोनाइट की छड़ ऋणावेशित हो जाती है। क्या हो जाती है? नेगेटिव चार्ज हो जाती है और बिल्ली की खाल पॉजिटिव चार्ज हो जाती है। इसे कहते हैं घर्षण द्वारा आवेशन। ये सेकंड मेथड है charging by induction. Charging by induction यानी प्रेरण द्वारा आवेशन। इसे क्या कहते हैं? प्रेरण द्वारा। जब किसी अनावेशित वस्तु है, कोई भी अनावेशित वस्तु है, बिन आवेशित वस्तु के पास लाई, जब किसी अनावेशित वस्तु को आवेशित वस्तु के पास लाया जाता है तो अनावेशित वस्तु है ना, बी का पास वाली सतह है ना, बी के ऊपर तो अपोजिट चार्ज उत्पन्न हो जाता है और दूर वाली सतह पर समान चार्ज उत्पन्न हो जाता है। यानी सपोज that हमने यह कोई वस्तु ले ली और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और यह कोई वस्तु ले ली हमने जिसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, तो जब हम यह पॉजिटिव चार्ज वाली वस्तु अनावेशित वस्तु के पास में लाते हैं तो इसके पास वाली सतह ना ये, इसके ऊपर तो नेगेटिव चार्ज उत्पन्न हो जाता है और इसके दूर वाली सतह ये है ना, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज उत्पन्न हो जाता है। इसे ही क्या कहते हैं? चार्जिंग बाय इंडक्शन यानी प्रेरण द्वारा आवेशन। इसे क्या कहते हैं? प्रेरण द्वारा आवेशन। और इस विधि को क्या कहते हैं? विद्युत चुंबकीय प्रेरण भी इस विधि को कहा जाता है। यानी जब किसी अनावेशित वस्तु को आ, जब किसी अनावेशित वस्तु को आवेशित वस्तु के पास में लाया जाता है तो पास वाली सतह पर तो विपरीत प्रकृति का आवेश उत्पन्न हो जाता है, दूर वाली सतह पर समान आवेश उत्पन्न हो जाता है। इसे ही कहते हैं चार्जिंग बाय इंडक्शन यानी प्रेरण द्वारा आवेशन। थर्ड क्या है? थर्ड क्या है? चार्जिंग बाय कंडक्शन यानी चार्जिंग बाय कंडक्शन। थर्ड क्या है? चार्जिंग बाय कंडक्शन यानी कंडक्शन क्या होता है? स्पर्श या चालन द्वारा आवेशन। जब किसी जब किसी आवेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु के पास में लाया जाता है, यानी ये कोई आवेशित वस्तु है, ये कोई आवेशित वस्तु है और ये कोई अनावेशित वस्तु है, यानी चार्जिंग बाय कंडक्शन यानी चालन या स्पर्श द्वारा आवेशन। जब किसी अनावेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु को आवेशित वस्तु के संपर्क में लाया जाता है, यानी दोनों पास पास में आएंगी ना, तो तो इन दोनों के ऊपर, इन दोनों के ऊपर बराबर तथा समान आवेश फैल जाता है। इस घटना को चालन या स्पर्श द्वारा आवेशन कहते हैं, यानी दोनों पर बराबर चार्ज उत्पन्न हो जाता है, पॉजिटिव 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 पॉजिटिव, यानी दोनों पर बराबर चार्ज उत्पन्न हो जाता है। इसे ही कहते हैं चालन या स्पर्श द्वारा आवेशन। यानी हमने कोई एक अनावेशित वस्तु ली, एक आवेशित वस्तु ली, अब अनावेशित वस्तु को आवेशित वस्तु के पास में लाए तो दोनों पर बराबर आवेश उत्पन्न हो जाता है। इसे कहते हैं चार्जिंग बाय कंडक्शन, यानी चालन या स्पर्श द्वारा आवेशन। Thank you, please subscribe and share. See you tomorrow.